Hello everyone, welcome to Unstoppable IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। इसमें मैं आप सभी के लिए परफेक्ट स्ट्रेटजी लेकर के आया हूँ कि upsc CSE जो 2021 में और जो लर्नर्स 2022 में एग्ज़ाम देने वाले हैं वो अपनी स्ट्रेटजी किस तरह से रखें और कौन-कौन सी बुकें पढ़ें ताकि उनका एग्ज़ाम क्रैक करने का जो चांसेज है वो 100% हो सके। तो इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ये वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि मैं आपको ईच एंड एवरी पॉइंट समझा सकूं। मैंने एक कोटेशन यहाँ पे डाला है, life should be great rather than long. इस कोटेशन के बारे में आप सभी जानते होंगे, अवेयर होंगे, लेकिन ये कोटेशन मुझे एनर्जी देती है बहुत ही ज़्यादा। आप, आपकी भी कोई एक कोटेशन होगी जो आपको बहुत ज़्यादा ऊर्जा देती होगी, उससे आप फाइंड आउट करें और आप लिख करके अपने स्टडी टेबल के सामने चिपकाएं, क्योंकि उससे आपको ऊर्जा मिलती है। मैंने यहाँ पे एक और बात लिखी है, only you can change your life, no one can do it for you. अगर आप जिस लक्ष्य को पाना चाहते हैं सिर्फ आप ही पा सकते हैं और कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो आपके लिए आकर के आपके लक्ष्यों को पूरा कर सके, चाहे वो आईएएस बनने की हो या आईपीएस बनने की हो या आप जो भी बनना चाहते हैं, सिर्फ आप ही उसे पूरा कर सकते हैं। अब मैं इस लेक्चर को आगे बढ़ाता हूं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें एंड लाइक को प्रेस कर दें। मैं शुरू करता हूं, उससे पहले मैं आप सभी के लिए ये बताना आवश्यक समझता हूं कि अगर आप प्रीलिम्स की तैयारी करना चाह रहे हैं या मेंस की तैयारी करना चाह रहे हैं, मैं इस पे आप सभी को डिटेल्स में एनालिसिस बताऊंगा कि प्रीवियस ईयर में यूपीएससी ने किस तरह के क्वेश्चन पूछे हैं और अब 2019 और 20 से अपने क्वेश्चन का पैटर्न किस तरह से चेंज किया है। इन सारी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर हम आज बात करने वाले हैं कि आखिरकार यूपीएससी किन लर्नर्स को लेना चाहती है। एक बात और, मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले मैं एक बात और आप सभी को बताना चाहता हूं। ये वीडियो सिर्फ उन लर्नर्स के ऊपर वर्क करने वाला है जो अपने मेहनत, हार्ड वर्किंग और स्मार्ट वर्किंग पे बिलीव करते हैं, जो लाइफ में शॉर्टकट ढूंढना नहीं चाहते, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं पे ये वर्क करेगा। ये वीडियो न्यू लर्नर्स प्लस जो 2-3 साल से तैयारी कर रहे हैं, उनका प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो रहा है, कभी प्रीलिम्स क्लियर हो रहा है तो मेंस क्लियर नहीं हो रहा है, उन सभी लोगों पे ये वर्क करेगा। अभी मैं इस लेक्चर में डिस्कस करूंगा कि आप प्रीलिम्स को कैसे क्रैक करेंगे, ठीक है। देन मेरा अगला वीडियो मेंस के ऊपर आएगा एंड देन उसके बाद मेरा अगला वीडियो ऑप्शनल के ऊपर आएगा। तो आइए अब शुरू करते हैं इस लेक्चर को। मैंने यहाँ पे दे रखा है कि number of questions in prelims. Art and culture की हम बात करें तो 2013, 2014, 2013, 2014, 15, 16 और इस तरह से 20 तक अगर आप देखते हैं तो 19 में यहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चन 4 हो गए थे, लेकिन 2020 में इसके क्वेश्चन को इंक्रीज थोड़े मोड़े कर दिया गया है।
अब गाइज क्या बेस्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए उसके ऊपर पहले मैं बात कर लूँ, फिर मैं आपको कुछ नंबर ऑफ क्वेश्चंस एंड सारी चीज़ों बताने वाला हूँ। यूपीएससी अपना दायरा अब बढ़ा रहा है, अब आपको भी अपने दायरे को बढ़ाना पड़ेगा। आप किसी भी एक इंस्टीट्यूट या टीचर पे डिपेंडेंट होकर के नहीं रह सकते हैं। अगर आप किसी भी प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं या कहीं पे जाके किसी कोचिंग सेंटर में एडमिशन ले रहे हैं, तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत है, नहीं लीजिए, लेकिन मैं आप सभी को ये सत्य भी बताना चाहता हूँ जो ट्रू है, यूनिवर्सल ट्रूथ है ये, कि आप उस चीज़ पे डिपेंड होकर के रहेंगे तो आपका यूपीएससी कभी भी क्लियर नहीं होगा, चाहे कोई आईएएस ऑफिसर ही बैठा करके आपको दिन रात क्यों ना पढ़ाए। अगर वही पढ़ाए, अगर कोई आईएएस ऑफिसर भी आपको दिन रात बैठा के पढ़ाएंगे तो मैं ये लिख के दे सकता हूँ, ये वो दावा नहीं कर सकते कि आपका यूपीएससी क्लियर होगा ही होगा। लेकिन अगर आप मेहनत करते हैं, हार्ड वर्किंग करते हैं, अपने बुकों में टाइम देते हैं, तो 90 से 95% चांसेस ऐसे हैं कि आपका यूपीएससी क्लियर हो ही जाएगा। ये सत्य है। हो सकता है कि ये बात सुन के आपको बुरा लग रहा हो, कड़वा लग रहा हो, या आप इस वीडियो को छोड़ करके चले जाएंगे, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये रियलिटी है। आपको अपने बुक में समय देना पड़ेगा। 2019 और 20 का जो क्वेश्चन का जो पैटर्न आया, आप पहले अगर आपको जानना है कि मैं गलत बोल रहा हूँ या सही, तो आप, आप पिछले 5 या 10 साल का क्वेश्चन पेपर उठाएं, आपको एक सीरीज पैटर्न दिखाई देगा कि पॉलिटी से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, इकोनॉमी से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, एनवायरनमेंट इकोलॉजी से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, इसका सेशन ये है, यहाँ से ये मैक्सिमम क्वेश्चन पूछ रहा है, पार्लियामेंट से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, हिस्ट्री में पोस्ट इंडिपेंडेंस से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, गांधी के आगमन से क्वेश्चन पूछ रहा है। ये सस, ये, इन सब सारी चीज़ों को आप फाइंड आउट कर लेंगे। लेकिन 2019 और 20 में आएंगे तो आपको ये पैटर्न ब्रेक मिलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे मिडाइवल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, एंशिएंट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ऐसे ऐसे टर्मिनोलॉजीज को उठाकर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसके बारे में आप जानते भी नहीं हैं। इस साल 2020 में कुछ ऐसे क्वेश्चन भी थे जिसे टीचर भी आज तक नहीं पढ़े हैं। जब वही नहीं पढ़े हैं तो how can possible कि वो आपको पढ़ाएंगे। एक्चुअली में टीचर्स भी, टीचर्स का भी एक अपना लिमिटेशन है, उनका एक दायरा है पढ़ाने का। एक्चुअली में वो उन्हीं टॉपिक को पढ़ाते हैं जहाँ से नंबर्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, जैसे पार्लियामेंट हो गया, पोस्ट इंडिपेंडेंस हो गया, एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी में, ए, वो तमाम चैप्टर्स हो गए जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, साइंस एंड टेक से स्पेस, बायोटेक्नोलॉजी जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वही पढ़ाते हैं, लेकिन उसके अलावा वो आपको नहीं पढ़ाते हैं। करेंट अफेयर के नाम पे सारा दिन आप करेंट अफेयर पी पीडीएफ लेते जा रहे हैं, बनाते जा रहे हैं, लेकिन उस वहाँ से क्वेश्चन क्या, क्या बन क्या रहा है, आपने कभी इस चीज़ पे रुक करके सोचा है? सारा दिन आप क्लास कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। दोस्तों मैं ये ना आपको हकीकत बता रहा हूँ, आप शायद समझ पा रहे होंगे मेरी बातों को। नंबर्स ऑफ क्वेश्चन का पैटर्न बिल्कुल चेंज हो गया है। अगर आपको यूपीएससी क्रैक करना है, अगर आप चाहते हैं कि यूपीएससी में आपका सिलेक्शन हो, तो आपको अपने बुक्स में मैक्सिमम टाइम देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, मैक्सिमम टाइम देना पड़ेगा। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आप स्टैंडर्ड बुक को कौन-कौन से स्टैंडर्ड बुक आपके पास होने चाहिए, कौन-कौन से एनसीईआरटी आपको पढ़नी चाहिए, आपको न्यूज़ कै-, कैसे फॉलो करना चाहिए, इन सब तमाम चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं। अब हम देखते हैं जल्दी से इंडियन हिस्ट्री, आप इंडियन हिस्ट्री में देखिए एंशिएंट टू पोस्ट इंडिपेंडेंस, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन आप देख सकते हैं कैसे इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, 2013 में 5 क्वेश्चन था, 2014 में 6 क्वेश्चन आए थे, 2015 में आपके 11 क्वेश्चन आए थे, 2016 में आपके, अ, 6 क्वेश्चन आए थे, 2017 में 9 क्वेश्चन, 2018 में 16 क्वेश्चन, 2019 में आपके 11 क्वेश्चन और 2020 में अप्रॉक्सीमेटली 70 क्वेश्चंस आए हैं। जी हाँ, अप्रॉक्सीमेटली 70 क्वेश्चंस आए हैं, जिसमें से 5 और 6 ऐसे भी क्वेश्चन थे जिसको कई सारी बुक्स में मेंशन भी नहीं किया गया है, दिया भी नहीं गया है। अब कैसे आप उसे, उन क्वेश्चंस को करेंगे, किस तरह से आप क्रैक करेंगे, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम इस चीज़ को देख लें कि आखिरकार क्वेश्चन बनते कहाँ से हैं और किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। ज्योग्राफी में आप देख सकते हैं कि, अ, 2013 में 14 क्वेश्चन आए हैं, 18, फिर, अ, 15, 19, उसके बाद 12, 10, 5 और 7। दोस्तों मैं आप सभी को यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि 2020 में मैक्सिमम क्वेश्चन जो जियोग्राफी का था वो इंडियन ज्योग्राफी का था। लोग आपको, जो भी टीचर्स हैं, जो भी आपके एजुकेटर्स हैं, वो आपको physical geography, physical geography, physical geography पढ़ाते रहते हैं। लेकिन फिजिकल ज्योग्राफी से कितने क्वेश्चन आए हैं? 1 से 2 क्वेश्चन आए हैं। यानी कि अब यूपीएससी कह रही है कि तुम इंडिया को जानो, तुम इंडिया के बारे में जानो, इंडिया के ज्योग्राफिकल कंडीशंस को जानो, कौन से हमारे पास, अ, संसाधन हैं उसके बारे में जानो। अब इस तरह से पैटर्न चेंज हो रहा है। करंट अफेयर के नाम पे, अ, कुरुक्षेत्रा योजना, पीआईबी, द हिंदू, कितना पढ़ोगे? आपकी भी तो एक लिमिटेशंस हैं। जो फैक्ट है वो तो कभी चेंज नहीं होने वाला, लेकिन जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज हैं उसमें बदलाव होते रहते हैं। तो आपको एक पैटर्न फॉलो करना चाहिए ताकि आप एग्जाम को क्रैक कर सकें। आप प्रीलिम्स क्रैक करेंगे तभी जाकर के मेंस लिखेंगे, और ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छे स्टूडेंट होते हैं, उनके पास टैलेंट भी बहुत ज़्यादा है, नॉलेज भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन कभी-कभी उनका प्रीलिम्स ही क्लियर नहीं होता। और जिस दिन उनका प्रीलिम्स क्लियर होता है वो टॉपर्स ही होते हैं, कोई रोक भी नहीं पाता। आगे देखते हैं इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी, इसका तो मैं बता सकता हूँ ये एक ऐसा सब्जेक्ट बन गया है आज के डेट में जिसको अगर आपने स्किप कर दिया तो आपके जो प्रीलिम्स क्रैक होने के जो चांसेस हैं वो 70% रह जाएगा। यानी कि 30% आपका प्रीलिम्स क्रैक होने की चांसेस कम हो जाते हैं अगर आपने एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा भी स्किप किया। इसका वेटेज दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इस बार 2020 में और 2019 में जिस तरह से एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी ने अपना स्वरूप चेंज किया है, आप जब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाएंगे और मैंने जो एनालिसिस किया है उसके ऊपर मैं आपको बता सकता हूं कि एनवायरनमेंट इकोलॉजी आपके लिए रामबाण होना चाहिए। ये एक ऐसा ग्रंथ होना चाहिए जिसे आपको घोटा हुआ होना चाहिए, मतलब कि पूरा याद होना चाहिए आपको, उन तमाम चीज़ें जो आपको याद होनी चाहिए जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं।
एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी का दायरा बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसमें आपको सिलेक्टेड टॉपिक ही रीड करने हैं। अब वो कौन से टॉपिक होंगे उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। पहले क्वेश्चंस देख ले रहे हैं, 2013 में 20 क्वेश्चन आया, 2014 में आपके 28 क्वेश्चंस, फिर 22, 21, 14, 16, 20 एंड इस साल तो अनप्रिडिक्टेबल हो चुका है my dear friends. इसने तो अपना स्वरूप ही इतना ज़बरदस्त तरीके से चेंज किया कि एनवायरनमेंट प्लस एग्रीकल्चर को इतना धांसू तरीके से रिप्रेजेंट किया है यूपीएससी ने कि बहुत सारे लर्नर्स इस बार शॉक्ड हो गए कि ऐसा भी यूपीएससी कर सकती है। बहुत सारे आप किसी भी, मैं किसी टीचर्स का, किसी भी कोचिंग सेंटर का या किसी भी प्लेटफॉर्म का यहाँ पे नाम नहीं लूँगा, वो कभी एग्रीकल्चर सब्जेक्ट को इंक्लूड ही नहीं करते प्रीलिम्स के लिए। आपको तो बताते भी नहीं हैं कि ऐसे भी होता है, लेकिन इस साल देख लो क्या ज़बरदस्त तरीके से क्वेश्चन पूछा है। जिनका ऑप्शनल होगा, जो एग्रीकल्चर पढ़े होंगे उनका तो प्रीलिम्स क्लियर होना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन थे एग्रीकल्चर से। Science and technology, no doubt अगर आपने इस सब्जेक्ट को स्किप किया तो भी आपके चांसेस कम हो जाते हैं। मैं आपको दिखा दूं, इन्वायरमेंट टेक्नोलॉजी से 20 से 22 क्वेश्चन आ रहे हैं एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आपके क्वेश्चन आ रहे हैं अप्रॉक्सीमेटली प्रत्येक साल आपके नंबर्स ऑफ क्वेश्चन बढ़ते ही जा रहे हैं। देखिए आप यहाँ पे इस साल अप्रॉक्सीमेटली आपके 20 क्वेश्चन थे, यानी कि दोनों सब्जेक्ट को अगर आप देख ले तो 40 क्वेश्चन तो यही हो गया। Environment technology, science and technology और इंडियन पॉलिटी को ले ले तो अगर 20-20 क्वेश्चंस भी आपके हैं तो 60 क्वेश्चन तो यही हो गया। बाकी के 40 क्वेश्चन और सारे सब्जेक्ट को मिला करके लाया गया। अगर 20 क्वेश्चन आप इन्वायरमेंट से लेते हैं, 20 क्वेश्चन आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी से लेते हैं, फिर पॉलिटी से 20 क्वेश्चन लेते हैं तो 60 क्वेश्चन हो जाते हैं। फिर आप 20 से 15 टू 20 क्वेश्चन अगर आप लेते हैं तो 70 से 75 आपके, 15 से 20 मैं किसकी बात कर रहा हूँ, हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ। अगर वहाँ से लेते हैं तो आपके 70 से 75 और 10 क्वेश्चन आपका जियोग्राफी, अप्रॉक्सीमेटली 80 क्वेश्चन तो ऐसे ही हो गए। बाकी 20 क्वेश्चन तो आप करेंट अफेयर ले ही सकते हैं और अदर सब्जेक्ट्स। बट ये नंबर्स ऑफ क्वेश्चन दिखाने के लिए कि हाँ यहाँ से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन रियलिटी क्या है ये जानना है कि आखिरकार ये क्वेश्चन बनेंगे कैसे। दुनिया भर के आप तमाम कोचिंग इंस्टीट्यूट का आप टेस्ट सीरीज उठा लेते हैं, पढ़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या आता है ना उसके एक भी पैटर्न से आता है। जो आपने क्वेश्चन किया है, जिसका आपने एनालिसिस किया है, उस वे पे भी नहीं आता है। एक दो क्वेश्चन अगर आपने एलिमिनेशन से कर भी लिया तो क्या कर लिया आपने, कौन सा आपने प्रॉफिट यहाँ पे किया, कुछ भी नहीं किया। एक बिजनेसमैन की तरह सोचो तो आपने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया, बल्कि आपका समय बर्बाद हुआ है। इसलिए my dear friends, मैं अगेन आपको वो बात बताऊंगा और जहाँ पे मैं ले जाना चाहता हूँ कि आपको मैक्सिमम टाइम अपने बुक्स पे देनी है। आप जितना ज़्यादा बुक्स पढ़ेंगे, ज़्यादा मतलब कि आप सिलेक्टेड बुक रखें और जितना बार उसे आप पढ़ेंगे आपके नंबर्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा।
इंडियन इकोनॉमी नो डाउट यहाँ से बीस क्वेश्चन आते ही हैं। अगर आप तीन चार सब्जेक्ट को ले लेना तो आपके अस्सी क्वेश्चन ऐसे ही बन जा रहे हैं। Environment ecology, science and tech, Indian economy और हिस्ट्री और ज्योग्राफी को मिला करके बीस ही ले लो ना, तो ये अस्सी क्वेश्चन तो ऐसे ही हो जाते हैं। अब आप सोच रहे हैं, अब आप समझ रहे हैं मेरे, मैं जो समझाना चाह रहा हूँ कि आप, क्या अब आपको समझ में आना शुरू हुआ है ये पैटर्न। दो हज़ार तेरह में उन्नीस, दो हज़ार तेरह में उन्नीस क्वेश्चन, फिर दस, इक्कीस, उनतीस, उनतीस, आपके उन्नीस, बाईस एंड दो हज़ार बीस में अगेन बीस से बाईस क्वेश्चन आपके आ गए हैं। उसके बाद इंडियन पॉलिटी नो डाउट इस साल भी अठारह से उन्नीस क्वेश्चन रहे हैं, दो हज़ार उन्नीस में चौदह क्वेश्चन थे, यानी कि ये तो एक ऐसा ग्रंथ है एम लक्ष्मीकांत जहाँ से नंबर्स ऑफ क्वेश्चन हमेशा बनते ही बनते हैं। लेकिन इस साल का जो पैटर्न है ना, मैं मानता हूँ कि इजी टू मॉडरेट था। जो नंबर्स ऑफ क्वेश्चन यहाँ से आए थे वो इजी टू मॉडरेट था, हार्ड नहीं था। लेकिन उन लर्नर्स के लिए हार्ड हो जाता है जो थोड़ा सा फैक्चुअल डाटा नहीं देखते। इसके ऊपर ही बात करेंगे कि कैसे आपको अपना नंबर सिक्योर करना है। अभी हम सिर्फ नंबर्स ऑफ क्वेश्चन देख रहे हैं ताकि आपके माइंड के अंदर एक डॉट कनेक्ट होना शुरू हो जाए कि इतने क्वेश्चन यहाँ से आते ही आते हैं, यानी कि इन सब्जेक्ट को आपको पढ़ना ही पढ़ना है। Contemporary issues and current affairs से आपके क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं। दो हज़ार उन्नीस में ग्यारह, दो हज़ार बीस में फिर आपके पंद्रह से सोलह क्वेश्चन थे, तो ये भी है। फिर अब हम देखते हैं कि आपका स्कोर कार्ड, ठीक है, बैलेंस कैसे करना आपको स्कोर कार्ड के ऊपर वो देखेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया साइंस एंड टेक्नोलॉजी से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बीस से बाईस क्वेश्चन आ रहे हैं। इन्वायरमेंट टेक्नोलॉजी से भी सेम रह रहे हैं, दस से बारह क्वेश्चन आपके जियोग्राफी से आ रहे हैं, दस से बारह क्वेश्चन आपके इंडियन पॉलिटी से आ जा रहे हैं, बीस क्वेश्चन यहाँ से आ जा रहे हैं, यानी कि science and technology, environment technology और इंडियन इकोनॉमी बीस बीस बीस, यानी कि साठ क्वेश्चन ये हो गया, और बीस इन दोनों सब्जेक्ट को मिला दें इंडियन हिस्ट्री एंड जियोग्राफी, तो अस्सी क्वेश्चन, ये चार पाँच सब्जेक्ट आपको अस्सी नंबर के दे देते हैं, ठीक है। आपकी इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस यहाँ से भी आप देख लें तो आपके उतने ही क्वेश्चंस आते ही आते हैं, सत्रह से अठारह क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, बीस से बाईस क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर आर्ट एंड कल्चर को आप स्किप भी कर देते हैं, एक दो क्वेश्चन छोड़ भी देते हैं, तो भी आपको कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। कंटेम्प्रेरी इशूज़ का पढ़ना बहुत ज़रूरी है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसे आप ना पढ़ें, इसे पढ़ना बहुत ज़रूरी है, मेंस में बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक है। लेकिन प्रीलिम्स में इसका जो वेटेज है वो कम होता जा रहा है, आप खुद इसका पैटर्न उठा करके देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आपको अपनी स्ट्रेटजी कैसे करना है, ठीक है। अभी तक मैंने ये बात किया कि ये स्ट्रेटजी मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि कहाँ से क्वेश्चन कितना बन रहा है, वो मैंने आपको दिखा दिया। एंड अब मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ कि आपको अब पढ़ना कैसे है। एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी के लिए एन सी ई आर टी का ट्वेल्थ क्लास का बायोलॉजी का जो बुक है उसका यूनिट टेन चैप्टर तेरह से लेकर के सोलह तक एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी के लिए मैं मानता हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। क्या N C R T, N C E R T आपको सिक्स से ट्वेल्व तक पढ़ना है या कौन कौन से सिलेक्टेड बुक पढ़ना है, इन तमाम चीज़ों के ऊपर आज मैं आपसे बातें करने वाला हूं। माय डियर फ्रेंड्स, मैं बस आपको ये कहना चाहता हूं कि आप जितना ज़्यादा अपने बुक्स के साथ समय बिताएंगे आपका सिलेक्शन होने का चांसेस बढ़ता चला जाएगा। आप जितना ज़्यादा दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे आपका सिलेक्शन होने का चांस उतना ही ज़्यादा कम होता ही जाएगा। ये मैं लिख के दे सकता हूँ आपको, चाहे आप किसी भी टीचर से पढ़ें, चाहे आपको कोई आईएएस ऑफिसर ही क्यों ना पढ़ाए, कोई भी व्यक्ति पढ़ाए या कहीं टॉपर से ही क्यों ना पढ़ें, लेकिन अगर आप जब तक अपने बुक में अपना समय नहीं देंगे आपका सिलेक्शन नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने बुक में समय देना शुरू कर देंगे, अपने बुक के साथ फैमिलियर होना शुरू हो जाएंगे, उस, उससे आपकी दोस्ती होनी शुरू हो जाएगी, आप जितना बार रीड करेंगे आपका सिलेक्शन होने का चांस बढ़ता ही चला जाएगा। और ये हो सकता है अभी आपको ये बातें सुन करके आपको अच्छी ना लग रही हो, लेकिन आप एक दो अटैम्प्ट खराब कर लोगे, दिन आपको ये बातें समझ में आनी शुरू हो जाएगी। बुक्स एक ऐसा तरीका है, एक ऐसा फ्रेंड है जो आपको आपके सक्सेस तक ले जाएगा, आईएएस बना सकता है, आईपीएस बना सकता है, आपके उन तमाम ड्रीम्स को पूरे कर सकते हैं जो आज आप देख रहे हो। इसके बाद अब हम देख रहे हैं एनसीईआरटी कौन कौन से पढ़ने हैं। इंडियन हिस्ट्री बहुत ही कम टाइम में मैं इसे अब कवर करने वाला हूं, इंडियन हिस्ट्री, ठीक है। इसमें आपको सिक्स क्लास का six six seven eight nine ten जो मैंने बुक्स का लिस्ट दे रखा है, ये आपको बुक पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। आप सिक्स का, सेवन्थ का और एट क्लास का आप वन रीड कर सकते हैं, उसके बाद आप, आपको मन करे तो दोबारा पढ़ें या ना पढ़ें, लेकिन नाइन्थ टेंथ इलेवंथ ट्वेल्थ मैं कहूँगा कम से कम दो से तीन बार आपको ये बुक पढ़नी होनी चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आप कौन से पहले, कौन से बुक्स को पहले पढ़ना शुरू करें, ठीक है। अगर कोई साइंस बैकग्राउंड का स्टूडेंट है, अगर डायरेक्ट वो लक्ष्मीकांत उठा रहा है, ठीक है, तो हो सकता है उसे समझ में ना आए, वो स्किप कर दे, वो मतलब कि इतना उसके लिए बर्डन बन जाए। तो पहले आपको अपना बेसिक कंप्लीट करना है, जो जो चीज़ें जो आपने बचपन में पढ़ी थी उसको आपको रिकॉल करना है। कोई आपको कहता है कि आप एनसीईआरटी पढ़ो, एनसीईआरटी पढ़ो, क्यों कहता है? एनसीईआरटी पढ़ने के पढ़ने के पीछे बस एक ही रीज़न है, ताकि जो चीज़ें आपने बचपन में पढ़ी थी, history, geography, polity, science, math, ठीक है, मैं तो मैं बाद में बात करूंगा, जो तमाम सब्जेक्ट हैं, वो ये इसलिए कहता है ताकि आपको उसके बारे में वो कीवर्ड जो आपके माइंड से डिलीट हो चुका है, जो पाँच छः सात साल पहले आपने स्टडी किया है, वो आपको रिकॉल होना शुरू हो जाए, ताकि जब आप स्टैंडर्ड बुक पे मूव करें तो वहाँ पे आपको दिक्कत ना हो। You got it? मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको समझ में आ रहा होगा। अगर कहीं पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि टेंथ, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का जो हिस्ट्री का बुक है वो आप पढ़ें, ठीक है, एक से दो बार, कम से कम दो बार पढ़ें। मैं आपको बता दूं कि कोई भी सब्जेक्ट को शुरू करना यानी कि पढ़ाई को शुरू करना बहुत ही आसान है, लेकिन उसको अंतिम छोर तक लेकर के जाना बहुत ही मुश्किल है। अगर आप कोई, मैं आपको कोई भी बुक बताता हूँ ना, आप जोश में जाकर के ले लेंगे और हो सकता है कि आप फर्स्ट रीड कर लें, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि फर्स्ट रीड करना जितना आसान है, सेकेंड रीड करना उतना ही मुश्किल है। जब तक आप फर्स्ट रीड नहीं करेंगे सेकेंड रीड आप कर नहीं पाएंगे, यानी कि पहला आपका सी कंप्लीट नहीं होगा। फर्स्ट रीड जैसे ही आप कर लेंगे ना, तो सेकेंड रीड आपको जैसे फर्स्ट रीड करने के बाद जब सेकेंड रीड पे आप मूव करेंगे तो आपको बोरिंग लगेगा। आपका दिमाग कहेगा अबे इसको तो अभी ही तो पढ़ा था, क्यों अपना समय बर्बाद कर रहा है, कुछ देख ले, यूट्यूब पे कोई वीडियो देख ले, कोई करंट अफेयर का वीडियो देख ले, किसी सर का लेक्चर देख ले। लेकिन अपने माइंड को वहाँ पे समझाना है, कहना है कि रुको, तुम रुको, मुझे इस बुक को सेकेंड बार पढ़ना है, दो बार पढ़ना है, तीन बार पढ़ना है, चौथे बार में मैं नहीं कह रहा हूँ कि पढ़ो, लेकिन तीन बार आप कम से कम एक बुक को पढ़ो ही पढ़ो। पहले रीड में हो सकता है आपको चीज़ें समझ में ना आए तो थ्रोली पढ़ लो, एक बार ऐसे ही पढ़ लो, सरसरी नज़रों से देख लो, दूसरी बार में थोड़ा सा रुक के पढ़ो, तीसरी बार में चीज़ें आपको अपने आप ही समझ में आना शुरू हो जाएगा। ये तमाम सब्जेक्ट के लिए है। आप ज्योग्राफी के लिए मैं आपको बता दूँ, six seven eight nine ten eleventh and twelfth की ज्योग्राफी आपको पढ़नी है। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बनते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का आप जो ज्योग्राफी है उसे कम से कम तीन बार ज़रूर पढ़ें, दो से तीन बार आप ज़रूर पढ़ें, क्योंकि एक बार, पहली बार में आपको चीज़ें समझ में नहीं आती। पहली बार में बस आप पढ़ते जाते हैं, देखते हैं, दूसरी बार में आपको चीज़ें समझ में आने लगती है और तीसरी बार में आपका माइंड उसे अडॉप्ट करना शुरू कर देता है, कहता है कि हाँ ये चीज़ें यहाँ पर लिखा हुआ है, अर्थ का रोटेशन हो रहा है तो क्यों हो रहा है, साइक्लोन आया है तो क्यों आया है, ठीक है, ये सब सारी चीज़ें आपको, आपके माइंड को रिकॉल होना शुरू हो जाता है। और आपका ज्योग्राफी डायरेक्ट रिलेटेड है एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से, तो आप तो इसे स्किप कर ही नहीं सकते। देन उसके बाद science and technology, science and technology के मैं के लिए बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि सिक्स सेवन एट नाइन टेन का साइंस आप एक से दो बार पढ़ें, ठीक है, लेकिन इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो मैंने चैप्टर देख दे रखा है बायोलॉजी का यूनिट फोर एंड बायोलॉजी का यूनिट फाइव इलेवेंथ क्लास का, इससे कम से कम आपको चार से पाँच बार पढ़ने हैं। दो ही चैप्टर है, कोई ज़्यादा, दो ही यूनिट मैंने बताया है, कोई ज़्यादा नहीं बताया है, तो इसको चार से पाँच बार पढ़ने हैं। और ट्वेल्थ क्लास का जो बायोलॉजी का लास्ट फोर चैप्टर है, ठीक है, इसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है, क्योंकि ये आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में तो काम देगा ही देगा, साथ ही साथ आपको इन्वायरमेंट में भी काम देने वाला है। यानी कि मल्टीपल अप्रोच के साथ अगर आप रहते हैं, कनेक्टिविटी को बनाते हैं, तो आपका यूपीएससी क्रैक करने का जो चांसेज हैं वो ज़्यादा बढ़ जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हाँ ये देखने के बाद आपका ये हो ही जाएगा, ठीक है, लेकिन मैं बस ये कह रहा हूं कि आपकी जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो बढ़ जाएंगी, क्योंकि आप जब तक पढ़ेंगे ही नहीं तब तक आप क्वेश्चन क्या बनाएंगे, ठीक है एवरीवन। देन उसके बाद इंडियन पॉलिटी का, इंडियन पॉलिटी में मैं नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि कम से कम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का जो पॉलिटी का जो बुक है, ठीक है, उसे आप जरूर पढ़ें। इसमें दो है, Indian science and political science, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, ठीक है, एंड पॉलिटिकल थ्योरी, इसे आप जरूर पढ़ें, क्योंकि जैसे ही आप, अगर आपको लक्ष्मीकांत को जेन्युइनली आपको समझना है ना, अगर आप चाहते हैं ना कि लक्ष्मीकांत आपको समझ में आए और उसकी चीज़ें समझ में आए, तो my dear friends N C E R T जो मैंने बुक दे रखा है ना, उसे आप पढ़ लेना। नहीं तो मैं स्टंप लगा करके लिख के दे सकता हूं कि अगर आप पहली बार लक्ष्मीकांत को उठा रहे हो ना पढ़ने के लिए, आप स्किप कर दोगे, आप पढ़ ही नहीं पाओगे। उसके टर्मिनोलॉजी जो है वो आपको समझ में नहीं आएंगे, उसके वर्ड्स आपको समझ में नहीं आएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि चल क्या रहा है, आर्टिकल फाइव क्या कह रहा है, आर्टिकल इलेवन क्या कह रहा है, आर्टिकल ट्वेल्व क्या क्या कह रहा है, आर्टिकल थर्टी नाइन क्या क्या कह रहा है, ठीक है, डीपीएसपी क्या है, फंडामेंटल राइट क्या है, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या है, पार्लियामेंट का टर्म एंड कंडीशंस क्या है, अपोजिशंस क्या होता है, सदन का लीडर्स कौन होता है, समझ में ही नहीं आएगा। और चलो ये सब आप समझ भी लोगे ना तो बहुत ज़्यादा टफ हो जाने वाला है आपके लिए सारी चीज़ें। इसलिए पॉलिटी का एनसीईआरटी पढ़ना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। मुझे पता है बहुत सारे टीचर इसे रिकमेंड नहीं करते, लेकिन आप जब तक इसे नहीं पढ़ेंगे ना आपका बेसिक कंप्लीट नहीं होगा, और बेसिक कंप्लीट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे ये नए लर्नर्स हो या जिनका तीन चार सालों से प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो रहा है।
जो भी तीन चार सालों से प्रीलिम्स का तैयारी कर रहे हैं और उनका एग्जाम क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो my dear friends, आपने तीन चार साल तो अपने मन से कर लिया, या जो न्यू लर्नर्स है वो अपने मन से जो पढ़ना था वो तो पढ़ लिया। एक बार इस स्ट्रेटजी को आप लागू करके देखें, अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर नहीं होता है ना, फिर आप आकर के बोलना मुझे, लेकिन ये स्ट्रेटजी आपको अपने ऊपर इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। आपको अपने लिए हंड्रेड परसेंट ऑनेस्ट होना पड़ेगा। ये नहीं कि हाँ, जैसे कि आज के समय में क्या होता है कि हम झूठ बोल देते हैं, दूसरे से से झूठ बोलना बहुत ही आसान है, लेकिन खुद से झूठ बोल करके दिखाओ, खुद को तो पता है, आपकी आत्मा आपको कहेगी अरे क्या कर रहे हो, क्यों झूठ बोल रहे हो अपने आप से, तुमने दस घंटे नहीं पढ़े हैं तो नहीं पढ़े हैं, मानो इस चीज़ को। कहने के लिए अपने दोस्तों कह सकते हो कि हाँ मैं यहाँ रहता हूँ, दस घंटे पढ़ रहा हूँ, पंद्रह घंटे पढ़ रहा हूँ, लेकिन रियलिटी क्या है ये आपको पता है। आपको खुद के रियलिटी में जीना है, सपने आपके हैं ना, तो कीमत भी आप ही को चुकानी पड़ेगी, कोई और नहीं आएगा। इसलिए आपको ये सब करना है। अब कैसे करना है उसको मैं अब आपको शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड गवर्नेंस के लिए, ठीक है, ये सॉरी यहाँ पे इकोनॉमी होना चाहिए था, ये मिसप्रिंट है, मिसप्रिंट हो गया है। तो यहाँ पे आप ये देखेंगे इंडियन इकोनॉमी आपको ninth, tenth and eleventh, twelfth का पढ़ना है ताकि आपका अंडरस्टैंडिंग बढ़ सके। ट्वेल्थ क्लास का माइक्रो पढ़ना है, ना ही, ना ही कि माइक्रो पढ़ना है, ठीक है, माइक्रो इकोनॉमी पढ़ना है। इसके भी कुछ सिलेक्टेड टॉपिक ही पढ़ने हैं, लेकिन नाइन्थ, टेंथ एंड इलेवेंथ के आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी अच्छे से हो सके, ठीक है। एडवांस एंड रेफरेंस बुक के बारे में बात कर ले रहे हैं, इंडियन पॉलिटी, ठीक है। सबसे पहले हम इंडियन पॉलिटी को ही लेते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त औसम बुक है, सर लक्ष्मीकांत जी ने इन्हें लिखा है। और यहाँ से क्वेश्चंस प्रत्येक साल बीस क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, यानी कि पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपके तो यहाँ से रखे हुए हैं। लेकिन इसको पढ़ने से पहले आप एन सी ई आर टी को सबसे पहले पढ़ें, देन आप इस बुक पे मूव ऑन करें। जिस आप टीचर से आप पढ़ रहे हैं, जो भी टीचर्स आपको पढ़ा रहा है, आप उनसे पढ़ें, लेकिन आप अपने एंड से इतना काम करें ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाए। इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री बहुत सारे तमाम बुकें हैं, लेकिन मैं स्पेक्ट्रम रेफर करूंगा। कोई भी एडिशन हो फ़र्क नहीं पड़ता, चीज़ें आपका चेंज नहीं हो जाएगा। अगर 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ है तो वो हुआ है, गांधी जी आए हैं इंडिया में तो वो आए हैं, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है तो मनाया जाता है, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में युद्ध हुआ था तो हुआ था। मतलब कि जो फैक्चुअल चीज़ें हैं ना वो है तो है, चाहे कोई भी बुक लिख दे, चाहे कहीं से भी कुछ भी हो। मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कोई आपके पास एक सिलेक्टेड बुक होना चाहिए जिसके पास, जिस पे आप ज़्यादा से ज़्यादा समय दे सकें। इंडियन इकोनॉमी रमेश सिंह मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूंगा कि अभी आप इसे पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि आप पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा नहीं, आप इसे छोड़ देंगे। तो इससे बेहतर है आप कोई टीचर्स फाइंड आउट करें जो इंडियन आपको पॉलिटी का, इंडियन इकोनॉमी आपको आ, क्या बोलते हैं, बेसिक आपका क्लियर करवा दें, एंड then आपका जो बुक मैंने रिकमेंड किया वो बुक आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए। देन उसके बाद आप कुछ इसके सिलेक्टेड टॉपिक पढ़ सकते हैं। जीसी लियोंग काफ़ी ज़बरदस्त बुक है ज्योग्राफी के लिए, इसे आपको पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि इसके बिना आपका आ, काम चल सकता है, लेकिन इसे आपको पढ़ना ही पढ़ना है।
फिर उसके बाद करंट अफेयर में द हिंदू काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़पेपर है, इसके लिए हंड्रेड परसेंट मैं रिकमेंड करता हूँ। देन उसके बाद इन्वायरमेंट इकोलॉजी के लिए शंकर आईएएस महोदय सर का बुक काफ़ी ज़बरदस्त है, इसे आप पढ़ सकते हैं। रिवीजन एंड रिवीजन, आपकी सक्सेस का बस एक ही की है, अगर आप रिवीजन करते रहते हैं, करते रहते हैं, रिवीजन करते रहते हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है कि आप कितना ज़्यादा रिवीजन करते हैं। जितना ज़्यादा आप रिवीजन करेंगे आपका सिलेक्शन होने का चांसेस बढ़ जाएगा। अगर आप ज़्यादा रिवीजन नहीं करेंगे तो आपकी सक्सेस होने का चांसेस उतना ही ज़्यादा कम हो जाएगा, चाहे आप कहीं से भी पढ़ लें, चाहे आपको कोई भी क्यों ना पढ़ा दे। मैं अगेन इसको, इस बात को बोल रहा हूँ, कोई भी क्यों ना पढ़ा दे, आपका सिलेक्शन नहीं होगा जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे। और मैं आपको एक बात और बता दूँ, आपका नोट्स खुद का होना चाहिए ताकि आपको रिवीजन करने में भी आसानी हो। इन तमाम बुक्स का, एन सी ई आर टी के उन टॉपिक्स का आप रेफरेंस ले सकते हैं या उन टॉपिक्स का आप नोट्स बना सकते हैं जहां से नंबर्स ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। माय डियर फ्रेंड्स, मैं अगेन यही बात कहना चाहूँगा, क्वेश्चंस बाहर से नहीं आते हैं, सभी बुक से ही आते हैं, क्योंकि यूपीएससी ने जो सिलेबस दे रखा है हो सकता है उससे थोड़ा सा एडवांस लेवल से वो क्वेश्चन पूछ रहा है, नो डाउट मैं इस चीज़ से एग्री करता हूँ। लेकिन अगर आपको क्वेश्चंस करने हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका यूपीएससी हंड्रेड परसेंट क्लियर हो, तो प्रीलिम्स आपको क्लियर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और उसके लिए आपको इन बुक्सों को पढ़ना और इस पर रिवीजन करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो तमाम जो स्टडीज़ मैं बता रहा हूँ ये सिर्फ प्रीलिम्स के लिए ही मायने नहीं रखता, बल्कि ये मेंस के लिए भी उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। और जिन लर्नर्स का इनमें से कोई, जैसे कोई हिस्ट्री अपना ऑप्शनल रखता है तो हिस्ट्री भी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, पॉलिटी अगर कोई रखता है तो पॉलिटी उसका लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो मैंने ये रखता है कि आप अपनी स्ट्रेटजी किस तरह से फिक्स करते हैं और किस तरह से आप अपनी तैयारी करना शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपका ड्रीम आपका राह देख रहा है, बस आपको वहाँ तक पहुँचना है। फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किन कठिनाइयों से गुजर करके वहाँ तक पहुँच रहे हैं। दुनिया सिर्फ रिजल्ट को याद रखती है, नंबर्स को याद नहीं रखती। तो आपको रिजल्ट बनना है या नंबर्स में बन जाना है कि हाँ मेरा एक दो बार क्लियर हुआ था, मेंस तक गए थे, इंटरव्यू में बैठे हुए थे, लेकिन फाइनल रिजल्ट नहीं आया, वो करना है तो आप देख सकते हैं मेहनत आप, आप भी कर रहे हो, मेहनत वो, वो, वो भी लर्नर्स कर रहे हैं जो टॉपर्स बनते हैं, ठीक है। तो आप देखें कि आपको किस तरह से आपको ये बुक्स को अपने लिए स्ट्रेटजी बनाना है। मैं बस यही कहूँगा कि कम से कम आपको दस से बारह घंटे आपको देने ही हैं अपने बुक, बुक स्टडी पे। अब तीन से चार घंटे आप अपनी ऑनलाइन क्लासेस या जो भी आपके ट्यूशन सेंटर हैं, तीन से चार घंटे उसमें निकाल सकते हैं। देन आप जो वहाँ से पढ़ के आए हैं उसका प्रॉपर ढंग से रिवीजन कीजिए, उसको अगर हो सके तो रट्टा मारिए। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि पूरा को रट्टा मारिए, लेकिन हो सकता है जितना ज़्यादा हो सके उसे आप अपने माइंड में डालिए। देन उसके बाद अगर तीन से चार घंटा इंस्टीट्यूट में देते हैं, दो से तीन घंटा उसका रिवीजन करते हैं, तो आपका सात से आठ घंटा वहाँ निकल गया। देन आपको चार घंटे ऐसे आपको निकालने पड़ेंगे जिससे आप अपने बुक पर दे सकें, यानी कि दस से बारह घंटे की आपको स्टडी की ज़रूरत है कम से कम, और आठ घंटे तो आप कम से कम नींद ले ही लें। मेरा मानना है कि कम से कम आप आठ घंटे भी अगर आप प्रोडक्टिव स्टडी करते हैं तो वो बारह घंटे के एवज में काम कर, करता है। अभी अगर आप न्यू लर्नर्स हैं, अगर आप नए नए यूपीएससी में की जर्नी में आए हैं तो आप आठ घंटे अपनी स्टडी रखें एंड पहले अपना शुरुआत एनसीईआरटी से करें। एनसीईआरटी में उन सब्जेक्ट को आप सबसे पहले पढ़ना शुरू करें जिसको आपने पहले पढ़ लिया है। जैसे कि आपने कभी हिस्ट्री पढ़ा होगा, हो सकता है कि पॉलिटी आपको याद नहीं होगा, लेकिन हिस्ट्री याद होगा तो आप हिस्ट्री से शुरू करें। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि जो सब्जेक्ट से आप, जिन सब्जेक्ट के बारे में आपको नॉलेज है पहले आप उससे ही शुरुआत करें, ताकि जो आपका जो बोरिया बोरियतपन जो होता है ना इसमें स्टडी में वो ना हो, क्योंकि वही चीज़ वही चीज़ आपको जितने देर कुर्सी पे बैठाएगी वही आपका स्टडी आवर्स भी इंक्रीज़ करवाएगी। अगर मैं आपको ये कह दूँ कि आप डायरेक्ट आज इन्वायरमेंट इकोलॉजी उठा लो तो हो सकता है उसकी चीज़ें समझ में ना आए। इकोलॉजी क्या होता है आपको समझ में ना आए, हॉट स्पॉट क्या होता है वो आपको समझ में ना आए। ये भी हो सकता है कि हॉट स्पॉट किस एरिया को घोषित किया जा सकता है ये आपको समझ में ना आए। बायोडाइवर्सिटी क्या होता है ये आपको समझ में ना आए। लेकिन जैसे ही आप एन सी ई आर टी पढ़ लेंगे तो उन सारे वर्ड से आप फैमिलियर हो जाएंगे, फिर आपको समझ में आएगा अच्छा इन्वायरमेंट इसको कहते हैं, इकोलॉजी इसको कहते हैं, ठीक है, इकोलॉजिकल सक्सेशन ये होता है, पैरामेडिकल पैरामेडिकल सक्सेशन ये होता है, तो सारी चीज़ें आपको समझ में आना शुरू हो जाता है। कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट ये है, ये आपका फंडामेंटल राइट्स का पार्ट है, तो आपको सारी तमाम चीज़ें समझ में आ जाता है जब आप एन सी ई आर टी से शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेंस से रिलेटेड मैं तमाम तमाम स्ट्रेटजी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, देन ऑप्शनल से, तो ये आपके लिए ये चैनल काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें एंड लाइक कर दें। अगर आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे शेयर कर दें। Thank you, thank you so much.